असलाम अलेकुम फ्रेंट्स मैं हूँ शारुक गुरपूर पर ससाइटी से और आप देख रहे हैं मेरा चैनल शारुक बर्ड लबर दोस्तो जैसे कि अपने लाश पार्ट में देखाता है कि अब हमें बॉक्स टांगने थे और नेस्टिंग करनी थी तो यहां बे देखिए बॉक्स लगाने का काम स्टार्ट हो चुका है दोस्तो दिवार में मैंने स्टील काटी जो है डिल इंची की लगाई है यह समसुद्दीन भाई देख सकते हैं कि यह काटी इसमें ठोक रहे हैं दिवाल में तो इसको अच्छी तरीके से हतोड़ी से ठोक बख सकते हैं यहां बिइन यसान मया इहां एक नह Fal juego स्फिजिंग कर से हमने यहां पर सब्सक्राइब कंत दिवासर्ड देख यहां इस तरीके से अपने से बना दिखिए और इनको अच्छी तरकी से दे दी है बाकी कुछ नेस्टिंग हम नीचे फ्लोर पे छोड़ देंगे तो जिसको जितना अच्छा नेस्ट बनाना होगा जैसा बनाना होगा वो अपना नेस्ट बना लेगा तो आईए अब आगे का काम स्टार्ट करते हैं तो दोस्तों अब देख सकते हैं यहां भी चार बॉक्स लगके तयार हो गयाएं तो टोटल तीन और चार साथ बॉक्स लग चुके हैं। और अब यहां से दीवार में और लगाने हैं, उसके बाद जैसे जैसे जगह कम होगी, हमें समझे पाकिकी जगहों के लगाने हैं। तो इसलिए मैंने कुछ मट्कियां भी आइट कर दी है तो दोस्तों देख सकते हैं यहां पर मैंने एक और पर्च लगा दिया है नीचे और यहां पर मैंने दो मट्किया इस कॉर्णर पर दी है और एक मट्की इस कॉर्णर पर और एक मट्की इस कॉर्णर पर तो टोटल मेरे 12 box ओ गए हैं और तकरीबन 4, 5, 6 4 मटकिया हो गई है तो total 12 से 18 Pies बाक्स और मटकी लगा के मैंने लगा दिया है और जो मेरे पास pair है वो total 17 हैं मतलब 34 Pies हैं तो इस में से अब जित्ते भी pair बन जाए 10 Pies या 12 Pies इंशालह जो भी ब्रीड आएगी जो भी प्रोग्रेस रहेगी मैं आप लोगे साथ जरूर शेयर करूंगा तो आप देख सकते हैं माशाला से सब कुछ कम्प्लीट हो चुका है और बहुत ही शांदार लोग अबारा है कुछ नेस्टिंग हमने नीचे भी दी है तो आप देखते हैं कैसा रहता है जैसा भी होगा आप लोगे साथ दोस्तों जरूर शेयर करेंगे मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो नेक्स्ट टॉपिक के साथ तब तक के लिए दोस्तों खुदा हाफिज